शायद ही ऐसा कोई दिन जाता होगा जिस दिन करनाल में भीशन सडख हादिसा पेच ना आए आए दिन सडख हादिसे में किसी न किसी की जान चली जाती है लेकिन ट्रैफिक, विवस्था और हादिसों के कारण कोई नजर नहीं डालता रविवार को करनाल काचवा रोड पर दो गाड़ियों की जोरदार भिडन्त हो गई इस हादिसे में गुर्दवारा लोहरा सहिब के मुखी बाबा कश्मीरा सिंग भी गहल हुए है बताया जा रहा है कि हादिसा उस वक्त हुआ जब बाबा कश्मीरा सिंग बलहो पोर से किर्तन करके अपनी गाड़ी में सवार होकर वापस लोट रहे थे तबी अचानक उनकी गाड़ी गलत देशा से आ रही सुइफ्टिस से टकरा गए हादिसे में तीन लोग घैल हुए हैं जिनमें बाबा कश्मीरा सिंग उनका ड्रैवर और अन्य चालक भी घैल बताय जा रहा है वहीं हादिसे में दोनों गाड़ियां बुरी तरह से शतिक रस्त हो गए सर ये सुबह साथ साथ बजी एक्सिडेंट हुआ है ये बाबा जी वहाँ गाओं बलोलपूर से किर्टन करके आ रहे थे और ना बेवापस दा रहे थे गुर्टवराय लोरा सामी और अचानक से ये गाड़ी जुन सी शूट गाड़ी है दूसरी तरफ आगे से आ रही है वह लड़के का द्यान नहीं था कैसे था वो जब एकदम देखा गाड़ी ने कट लिया और आगले ड्रैवर ने भी देखा वो भी एकदम कट लिया और दोनों गाड़ी आपस में ट गटना की सूचना मिलते ही पुलिस ने मौके पर पहुच कर घायलों को इलाज के लिए अस्पताल भिजबाया और क्रेन की मदस्ते दोनों गाड़ीयों को सडक से किनारे कर रोड को बाहाल किया द्रैवर ने बताया है कि वो इस रस्ते को मुड़ने की सोच रहे थे लेकिन इतर नी मुड़ा बाबाजी नी आपनी समय टकर हो गई है तो जिसमें पता लगया कि संट किश्मीर सिंग जी अड़ावाले बहुत मापूर संथ हैं तो बहुत प्रमात्मा किरपा और ये बचा है तो बाबाजी को बता रहे हैं थोड़ी बहुत चोट है और उस ड्रैवर को भी थोड़ी बहुत है लेकिन बचाव है सकते किसी ज्यादा आदसा नहीं होया तो बड़ी प्रमात्मा की किरपा है कि वहां पुर्स बच गए हैं बताय जा रहा है कि सभी गायल खत्रे से बाहर हैं वहीं पुलिस मामने की जांच कर रही है हादसा किस वजह से हुआ फिलहाल इस बात की जानकारी हांसिल नहीं हो पाई है ब्यूरो रिपोर्ट पंजाब के सिरी टीव हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नए वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकान को दबाए अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद